Morning class 11, let me welcome you all after summer vacation. Okay, आज हम लोग करने वाले हैं, हम लोगों ने वैकेशन से पहले स्टार्ट किया था chapter 1 nature and purpose of business. Okay, उसमें हम लोगों ने जो लास्ट टॉपिक था हम लोगों का वो था डिफरेंट फॉर्म्स और various forms of business organisation. Okay, आज हम लोग करने वाले हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस और मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस। देखिए, ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है? ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है कि हम जो भी एक्टिविटीज़ करते हैं, जो भी एक्टिविटी या एक्टिविटीज़ करते हैं, ठीक है, बिजनेस में हम जो भी काम करते हैं तो वो काम करके हम क्या हासिल करना चाहते हैं, क्या अचीव करना चाहते हैं, क्या गेन करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो it is the destination point और end point of all our attempts, all our efforts, all our struggles, ठीक है। बिजनेस में हम जो भी अटेम्प्ट्स करते हैं वो अटेम्प्ट करके हम क्या गेन करना चाहते हैं, तो ये जो डिसाइडिंग पॉइंट है इसी को हम लोग बोलते हैं ऑब्जेक्टिव्स या उद्देश्य, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि बिजनेस में कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। देखिए, बहुत कॉमन चीज़ है, हम सब जनरली ये समझते हैं कि किसी भी बिजनेस का, किसी भी बिजनेस का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रॉफिट मेकिंग, प्रॉफिट अर्न करना। कोई भी काम करते हो, चाहे वो स्मॉल स्केल हो बिजनेस या बहुत बड़े स्केल पे हो, बिजनेस करने का मेन मकसद ही है प्रॉफिट होना चाहिए। प्रॉफिट का मतलब क्या है कि हमने जितना इन्वेस्ट किया है, जितना हमारा कॉस्ट लगा है बिजनेस में, उससे ज़्यादा अमाउंट हमें रिटर्न आना चाहिए, एक्सीड करना चाहिए। हम जो रिटर्न हमें बिजनेस से आ रहा है वो एक्सीड करना चाहिए, जितना पैसा हम लगाते हैं उससे ज़्यादा पैसा रिटर्न आना चाहिए, ठीक है ना। सो प्रॉफिट बिजनेस का अल्टीमेट गोल है, बिजनेस का ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। देखिए, प्रॉफिट होगा तभी हम क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट है तो हम मार्केट में एग्जिस्ट कर सकते हैं, कंपटीशन को फेस कर सकते हैं, ठीक है ना। कंपटीशन फेस करने के लिए प्रॉफिट ज़रूरी है। ओके, अपने ऑर्गेनाइजेशन में, बिजनेस में इम्प्रूवमेंट के लिए, चाहे वो टेक्नोलॉजिकल इम्प्रूवमेंट हो, ठीक है, या और तरह के इम्प्रूवमेंट हो, तो इम्प्रूवमेंट के लिए भी प्रॉफिट ज़रूरी है। आपके यहाँ जो वर्कर्स काम करते हैं, वर्कर्स को रेगुलरली पे करने के लिए, देखिए वर्कर्स को रेगुलरली पे नहीं करेंगे तो वर्कर्स खुश नहीं होंगे, वो सही से प्रोड्यूस नहीं करेंगे। तो वर्कर्स को खुश रखने के लिए, उन्हें रेगुलरली पे करने के लिए प्रॉफिट चाहिए, ठीक है। प्रॉफिट हम ये कि सिंपली कह सकते हैं ना कि अगर बिजनेस को हम एक ह्यूमन बॉडी की तरह देख के चलें तो बिजनेस अगर एक ह्यूमन बॉडी है तो प्रॉफिट उसके लिए क्या होगा, ऑक्सीजन की तरह है। जैसे हम बिना ऑक्सीजन के सर्वाइवल को इमेजिन नहीं कर सकते हैं, वैसे ही बिना प्रॉफिट के किसी बिजनेस को बहुत लंबे टाइम तक हम लोग सर्वाइव करते हुए नहीं देख सकते हैं, ठीक है। बिजनेस के सर्वाइवल के लिए प्रॉफिट होना ज़रूरी है, चाहे वो बिजनेस में कंपटीशन फेस करने की बात हो, इम्प्रूवमेंट की बात हो, वर्कर्स के रेगुलेशन की बात हो, डाइवर्सिटी लाने की बात हो। डाइवर्सिटी का मतलब क्या हुआ कि देखिए कोई भी बिजनेस आप कर रहे हैं तो आप क्या चाहते हैं कि एक्सपेंशन हो आपके बिजनेस का, टाइम के साथ बिजनेस का साइज और बढ़े, ग्रोथ हो, ठीक है ना। तो वो ग्रोथ तभी होगा जब प्रॉफिट होगी, ठीक है। तो बिजनेस के डाइवर्सि-, डाइवर्सिफिकेशन के लिए, एक्सपेंशन के लिए प्रॉफिट ज़रूरी है, ठीक है। अब हम लोग देखते हुए चलते हैं थोड़ा सा टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग, ओके। जैसे प्रॉ-, देखिए हम लोग तो ये मानते हैं कि प्रॉफिट ज़रूरी है, प्रॉफिट होना चाहिए, ठीक है। हम लोगों ने पीछे भी पढ़ा है इसी चैप्टर में कि प्रॉफिट इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट सेंटर्ड ही बिजनेस नहीं होते हैं। आपका सारा फोकस सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट पे भी नहीं हो सकता है, ठीक है। प्रॉफिट तो इम्पोर्टेंट है ही, प्रॉफिट के बिना बिजनेस सर्वाइव भी नहीं कर सकता है। Yet there are other important factors apart from profit, ठीक है। अब प्रॉफिट हम लोगों का ये जानते हैं कि बिल्कुल prima facie profit is the main objective of our business, okay. इसके अलावे, प्रॉफिट के अलावे और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव हैं बिजनेस में, उसको डील करते हुए चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो पहला ऑब्जेक्टिव है आपको, जो पहला ऑब्जेक्टिव है वो है मार्केट स्टैंडिंग, ठीक है। मार्केट स्टैंडिंग या इसको आप ऐसे कह सकते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट इन मार्केट, ठीक है। मार्केट में अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए, जो फर्म है वो मार्केट में इस्टेब्लिश होने के लिए प्रॉफिट चाहिए। अगर रेगुलरली कोई फर्म प्रॉफिट अर्न कर रहा है तो उसकी गुडविल अच्छी होगी, उसकी इमेज अच्छी होगी, मार्केट में वो इस्टेब्लिश होगा, ठीक है ना। So market standing refers to have an established position in market and face competition successfully. हम लोगों ने यही बात किया है ना कि प्रॉफिट हमें क्या इनेबल करता है, हमारे जो राइवल्स फॉर्म है, हमारे जो कॉम्पिटिटर है उनको फेस करने की, ठीक है ना। तो मार्केट स्टैंडिंग हम तभी कर सकते हैं ना जब कंपटीशन को फेस कर सकते हैं, कंपटीशन हमारे जो राइवल फॉर्म्स है उनके साथ compete कर सकते हैं, चाहे वो टेक्नोलॉजी के हिसाब से हो, प्रोडक्शन क्वालिटी के हिसाब से हो। मार्केट में बने रहने के लिए कंपटीशन को फेस करना होगा और कंपटीशन फेस करने के लिए प्रॉफिट अर्निंग मस्ट है, ठीक है ना। So market standing refers to have an established position in market and face competition successfully. It put focus on image through quality of goods and service, ठीक है ना। वही बात कर रहे हैं ना कि देखिए आप मार्केट में कैसे इस्टेब्लिश होंगे, जब आपको प्रॉफिट, आप रेगुलरली प्रॉफिट अर्न करेंगे, साथ ही साथ आप जो प्रोडक्शन कर रहे हैं, whether you are producing goods और सर्विस, आपके प्रोडक्शन की क्या होनी चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, मार्केट में इमेज बिल्डिंग किस चीज़ पे होगी? जब आपकी क्वालिटी अच्छी होगी तभी तो। देखिए कोई भी कंपनी आप देख रहे हैं, ठीक है, आप चाहे बाइक लीजिए, फ़ोन लीजिए, आप जो प्रेफर करते हैं तो सेम प्रोडक्शन प्रोवाइड करने वाली मार्केट में बहुत सारी कंपनीज है। आप क्या करते हैं, उनके प्रोडक्शन की क्वालिटी को कंपेयर करते हैं और जो आपको सबसे बढ़िया लगता है आप वही परचेज करते हैं, उसी का गुड्स या सर्विस लेते हैं, ठीक है ना। तो मार्केट में बने रहने के लिए क्या ज़रूरी है कि मार्केट में इमेज अच्छी होनी चाहिए, आपके प्रोडक्शन की क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। सेकंड बात करते हैं इनोवेशन। देखिए इनोवेशन का मतलब क्या है? न्यू आइडियाज़, ठीक है, नए आइडियाज़ लाना, नई टेक्नोलॉजी को लाना, ठीक है, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू आइडियाज़ और न्यू टेक्नोलॉजी, ओके। तो देखिए आज की डेट में देख रहे हैं कि इतना कट थ्रोट कंपटीशन है, ग्लोबल लेवल पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, एक ही तरह के गुड्स और सर्विस के प्रोड्यूसर बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, इतना हार्श कंपटीशन है। यहाँ पे वही कंपनी सर्वाइव करेगी, वही फर्म सर्वाइव करेगी जो इनोवेटिव होगी। इनोवेटिव क्या होंगे? जो चाहे वो प्रोडक्शन का तरीका हो, प्रोडक्शन का मेथड हो, प्रोडक्शन की क्वालिटी हो, ठीक है ना, इन सब पे ज़्यादा फोकस करें। मेथड ऐसा होना चाहिए कि क्वालिटी इम्प्रूव हो, साथ ही साथ क्या हो कि जो प्रोडक्शन का कॉस्ट है, हम जो सामान या सर्विस प्रोड्यूस कर रहे हैं उस पर क्या होना चाहिए, किसी भी बिजनेस का ये मेन मोटिव होता है कि आपका कॉस्ट क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए और प्रॉफिट क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पे क्या फोकस करते हैं कि हमारा जो प्रोडक्शन का मेथड है वो थोड़ा सा, वो साइंटिफिक होना चाहिए, इनोवेटिव होना चाहिए, बिजनेस में इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, ठीक है ना। आप देख रहे हैं कि आज की डेट में ही आप देख लीजिए तो मार्केट में नए नए इनोवेशन आ रहे हैं, नई नई चीज़ें आ रही है, नए नए तरीक़ों से, एडवांस तरीक़ों से उसको डिलीवर किया जा रहा है, ठीक है ना। तो एक इनोवेटिव इन्वायरमेंट है आज का। तो बिजनेस का ये कोशिश, बिजनेस का ये एक मोटिव होता है, एक ऑब्जेक्टिव होता है कि वो इनोवेटिव अप्रोच अपनाए, अपने ऑर्गेनाइजेशन में इनोवेशन को प्रमोट करे, नए आइडियाज़ को, नए टेक्नोलॉजी को, नए सोच को प्रमोट करे। ओके, तो इनोवेशन के बाद हम लोग देखते हैं बिजनेस के एक तीसरे ऑब्जेक्टिव को, प्रोडक्टिविटी को। प्रोडक्टिविटी कहने का मतलब क्या है कि जो भी बिजनेस में काम हो रहा है, चाहे आप गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं या सर्विस प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, तो प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके, प्रोडक्शन को बढ़ाना है, प्रोडक्शन की क्वालिटी को बढ़ाना है। दो चीज़ें देखते हुए चलेंगे, एक तो वॉल्यूम में बढ़ाना है प्रोडक्शन, यानी प्रोडक्शन का जो अमाउंट है वो बढ़े, दूसरा प्रोडक्शन की क्वालिटी को बढ़ाना है, यानी जो प्रोडक्शन का स्टैंडर्ड है उसको बढ़ाना है, ठीक है। और ये कैसे करना है हमें, हमारे पास जो रिसोर्स हैं, लिमिटेड रिसोर्स है, ठीक है। तो रिसोर्स को बेहतर तरीके से यूज करना है। आपके पास जो भी अवेलेबल रिसोर्स है उस रिसोर्स का एफिशिएंट यूज करना है, ठीक है, बहुत अच्छे से यूज करना है, जिससे क्या हो, हमारे प्रोडक्शन की क्वालिटी भी अच्छी हो, प्रोडक्शन के वॉल्यूम को भी बढ़ाया जा सके। सो, यहाँ पे क्या है, हमारा जो इनपुट है, जो हम प्रोडक्शन में जो चीज़ें डाल रहे हैं, चाहे वो टाइम हो, लेबर हो, ठीक है, कैपिटल हो, तो हमारा जो आउटपुट होना चाहिए, रिजल्ट होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, उससे ज़्यादा होना चाहिए। तो when out output is more than input, we can say that the productivity is considerable, productivity is good. Okay, यहाँ पे क्वालिटी भी अच्छी है, वॉल्यूम भी अच्छी है। अगर हमारा आउटपुट कम है और इनपुट बहुत ज़्यादा है, यानी हम बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन में लगा रहे हैं और उस हिसाब से हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो वो एक डिजायरेबल सिचुएशन नहीं होगा। So productivity is fixed by comparing the value of output with the value of input. It is a measure of efficiency. Efficiency का मतलब हम कह सकते हैं ना कि जैसे आपका अगर आउटपुट ज़्यादा है और इनपुट कम है, जितना आपने लगाया है उससे ज़्यादा आपको मिल रहा है, तो इसका मतलब है कि आप काम बहुत अच्छे तरीके से कर रहे हैं, एफिशिएंट तरीके से कर रहे हैं, आपकी जो कार्यशैली है वो बहुत अच्छी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारा जो आउटपुट है उससे हमारी एफिशिएंसी का पता चलता है, प्रोडक्शन की क्वालिटी का पता चलता है, उससे पता चलता है कि प्रोडक्शन में सही मेथड यूज किया गया, प्रोडक्शन का मेथड सही है, लेबर सही से काम कर रहे हैं, रिसोर्स को सही से यूज किया गया है। Okay, greater productivity through maximum utilization of resource helps us to ensure continuous survival of progress. Okay, देखिए हम ना अगर रिसोर्स को सही से यूज कर रहे हैं, एफिशिएंटली यूज कर रहे हैं, प्रोडक्टिविटी हमारा अच्छा है, तो डेफिनेटली प्रॉफिट भी हमें मिलेगा, प्रॉफिट भी हमारा ज़्यादा होगा। और जब हमारी प्रॉफिट ज़्यादा होगी तो हमें पता है कि प्रॉफिट हमारे लिए किस लिए ज़रूरी है, मार्केट में इस्टेब्लिशमेंट के लिए हो, इनोवेशन के लिए हो, कंपटीशन फेस करने के लिए हो, वर्कर्स को पे करने के लिए हो, सब कुछ तो हमारा प्रोडक्शन पे डिपेंड करता है। प्रोडक्शन क्वालिटी अच्छी होगी, प्रॉफिट होगा और उससे हम अपनी सारी ज़रूरतों को फुलफिल कर सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट हमारा क्या हो गया, एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रोडक्टिविटी हो गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं physical and financial resources. Okay, physical and financial resources. देखिए physical and financial resource, physical resource जब हम कहते हैं तो यहाँ पे हमारा क्या सेंस होता है, हमारे पास जो मशीन्स हैं, फर्नीचर्स, बिल्डिंग्स, ठीक है, लैंड्स, ये सब हमारे फिजिकल रिसोर्स हैं, ठीक है। प्रोडक्शन में हम इनको, इनका भी इस्तेमाल करते हैं। साथ ही साथ फिनेंशियल रिसोर्स जब हम कहते हैं तो यहाँ पे हमारा कैश हो गया, बैंक हो गए, ठीक है। जो लिक्विड एसेट्स होते हैं, जिनको हम लिक्विड कहने का मतलब क्या है कि जिनको हम जल आसानी से कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, वो चीज़ है। तो इसमें हमारे लिक्विड एसेट्स भी आ जाएंगे, ओके। तो ये दोनों प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी है जब हमें प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट होगा, जैसे आप एग्जांपल ले सकते हैं कि अभी जो फर्म का साइज़ है, फर्म का साइज़ बड़ा करने के लिए, ठीक है, जैसे अभी मान लीजिए कि हम लोग एक फर्म रन कर रहे हैं और किराए के ऑफिस में रन कर रहे हैं, हम क्या चाहेंगे कि हमारा ये फर्म ग्रो करे, अपना ज़मीन हो, अपना ऑफिस हो, ठीक है। तो हम अपने ऑफिस को कब कर, कर सकते हैं, जब प्रॉफिट होगा, ठीक है ना। तो प्रॉफिट होगा तो हम क्या कर सकते हैं, अपना ज़मीन खरीद के अपना ऑफिस बना सकते हैं, अपने बिल्डिंग में कर सकते हैं। तो in order to achieve physical resources as well as financial resources, okay, a firm aims at making profit. So यहाँ पे हम देखेंगे तो हमारा एक फर्म का एक ऑब्जेक्टिव ये भी होता है कि वो अपने फिजिकल और फिनेंशियल रिसोर्सेज को बढ़ाते हुए चले, ठीक है। फिजिकल रिसोर्स को भी बढ़ाना है, फिनेंशियल रिसोर्स को भी बढ़ाना है। So business firms require plant, machines, building which are known as physical capital, okay. Moreover they do not, they do need finance to acquire these physical resources. हमें पता है कि जो फिजिकल रिसोर्सेज हैं, ये सारे चीज़ें हैं, इनको एक्वायर हम कब कर सकते हैं, जब हमारे पास फिनेंशियल रिसोर्सेज हो, कैश हो या बैंक में पैसा हो, ठीक है। तो ये हासिल करना भी बिजनेस का ऑब्जेक्टिव होगा, ओके। उसके बाद आप देखिएगा तो प्रॉफिट मेकिंग और प्रॉफिट अर्निंग, ये हम लोग पहले ही डील कर चुके हैं कि बिजनेस का एक ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट को अर्न करना है, प्रॉफिट मेकिंग है, ये हम लोगों ने पहले ही डील किया हुआ है, प्रॉफिट मेकिंग और profit earning, okay, profit making और अर्निंग, ठीक है ना। प्रॉफिट हम लोगों ने ये पहले स्टार्टिंग में ही डील कर लिया है। फिर देखते हैं managers performance and development, managers performance and development. देखिए मैनेजर्स परफॉर्मेंस एंड डेवलपमेंट का मतलब क्या हुआ कि देखिए हमारे बिजनेस में जो मैनेजर्स हैं, ठीक है, जो प्लानिंग करते हैं, ठीक है ना, जो वर्कफोर्स को गाइड करते हैं, उनसे काम लेते हैं, जो रिसोर्स है उसको मैनेज करते हैं, ठीक है ना। तो मैनेजर का जो परफॉर्मेंस है वो बढ़िया हो सके, मैनेजर सही से परफॉर्म कर सके अपनी ड्यूटी को, इनका जो परफॉर्मेंस है वो डिजायरेबल हो। मैनेजर अगर अपने परफॉर्मेंस को सही से एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है, तो हमारा बिजनेस क्या होगा, मैनेजर्स अगर सही से परफॉर्म कर रहे हैं तो इसमें देखिए इसका मतलब है कि हमारे यहाँ हमारा जो इंटरनल इन्वायरमेंट है वो सही होगा, जो वर्कर्स हैं वो अपना काम सही से करेंगे, टाइमली करेंगे, जो रिसोर्स है उसका एफिशिएंट यूज हो रहा है, ठीक है, जो हमारे प्लान्स हैं वो सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। तो इस तरीके से क्या होगा, हमारे ऑब्जेक्टिव आसानी से अचीव हो सकते हैं। मैनेजर्स के ऊपर हमारे फर्म की सक्सेस डिपेंड कर रही है। तो जब हमारे पास प्रॉफिट होगी तो हम क्या कर सकते हैं, अपने मैनेजर्स को ट्रेन कर सकते हैं, highly educated highly skilled manager हम लोग हायर कर सकते हैं, अपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है ना। So business firms need managers to conduct and coordinate business activity. Okay, various programs for motivating managers need to need to be implemented. So every firms focus on every firm focus on nourishing the managerial quality of their managers, ठीक है ना, अपने मैनेजर के क्वालिटी को इम्प्रूव करना, ये भी फर्म्स का एक मकसद होता है, ठीक है। अपने मैनेजर्स के मैनेजमेंट स्किल को और ज़्यादा इन्हेंस करना और ज़्यादा इंक्रीज करना। उसके बाद आप देखिएगा तो वर्क परफॉर्मेंस एंड एटीट्यूड, ठीक है, वर्क परफॉर्मेंस एंड एटीट्यूड। देखिए आप कितनी भी प्लानिंग कर लीजिए, मैनेजर्स कितने भी प्लानिंग कर ले, ग्राउंड लेवल पे काम कौन करते हैं, वर्कर्स करते हैं, ठीक है ना। एक एग्जांपल लीजिए कि मैच से पहले कोच और कैप्टन मिलके पूरी रात जग के प्लानिंग करते हैं, बहुत अच्छा प्लान करते हैं, लेकिन ग्राउंड पे उनके प्लेयर्स वैसे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, प्लानिंग के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहे हैं, तो क्या वो प्लान सक्सेसफुल होगा? कभी नहीं हो सकता है। वही चीज़ हम देखते हैं कि हमारे ऑब्जेक्टिव में, जो बिजनेस का ऑब्जेक्टिव है, उसमें ये फोकस किया जाएगा कि हमारे जो वर्कर्स हैं उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा हो, वो अपने गिवन ड्यूटी को बहुत अच्छे से परफॉर्म करे, उनका जो एटीट्यूड है, देखिए ले हमारे जो वर्कर्स हैं, वर्कर का एटीट्यूड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी फर्म के सक्सेस में। आपके अगर किसी फर्म के वर्कर्स एनर्जेटिक हैं, लॉयल है, सेल्फ मोटिवेटेड है, ठीक है ना, तो वो क्या करेंगे, अपना काम बहुत अच्छे से करेंगे, ठीक है, वो फर्म के साथ लॉयल होंगे, प्रोडक्शन अच्छे से देंगे, उनके अंदर ना एक एंथुजियाज्म होगा, उत्साह होगा, ठीक है, तो ये अपना काम सही से करेंगे। अगर वर्क फोर्स ऐसा है तो वो आपके लिए एक एसेट है, प्लस पॉइंट है। वहीं अमूमन हम क्या देखते हैं कि वो लेजी होंगे, अगर वर्कर आपके लेजी हैं, ठीक है, गॉसिप्स पे ज़्यादा टाइम देते हैं, इधर उधर की बात ज़्यादा करेंगे, पॉलिटिक्स करेंगे, ठीक है ना, तो ये सब क्या होते हैं, ये सब ना एक फर्म के लिए ऑब्स्टेकल क्रिएट करते हैं, मुसीबत क्रिएट करते हैं। ऐसे कंडीशन में वर्किंग इन्वायरमेंट क्या होगा, अच्छा नहीं होगा, non pleasant unpleasant working environment होगा, ठीक है। तो ये किसी फर्म के लिए अच्छी सिचुएशन नहीं कही जा सकती है। वर्कर्स के परफॉर्मेंस और एटीट्यूड, वर्कर्स आपके तभी एनर्जेटिक होंगे जब उनको उनको जो बेसिक फैसिलिटी है वो मिलनी चाहिए अच्छे, ठीक है, उनका जो कंसिडरेशन है वो अच्छा होना चाहिए, उनको जॉब सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, ठीक है, उनको ट्रेनिंग मिलना चाहिए ताकि वो आगे जो भी काम कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लाइफ में डेवलपमेंट हो सके, ठीक है, और फैसिलिटी चाहिए, ठीक है ना। जब आप वर्कर्स के सुविधाओं पे फोकस करेंगे तो वर्कर भी अच्छे से काम करेंगे। वर्कर्स की इन सुविधाओं को फोकस आप तभी कर सकते हैं जब आपको प्रॉफिट हो, ठीक है। वर्कर अगर आपके खुश हैं तो उनका एटीट्यूड अच्छा होगा, परफॉर्मेंस अच्छा होगा, परफॉर्मेंस उनका अच्छा होगा, प्रोडक्शन क्वालिटी इंप्रूव होगी, प्रोडक्शन क्वालिटी इंप्रूव होगी तो हमारा बिजनेस क्या करेगा, अपने ऑब्जेक्टिव को आसानी से अचीव करेगा, प्रॉफिट और ज़्यादा कर सकता है, प्रॉफिट अर्न कर सकता है बिजनेस, ठीक है ना। और सबसे लास्ट में देखिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। देखिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहने का मतलब क्या है कि कोई भी बिजनेस है उसके ऑपरेशन सोसाइटी में ही होते हैं, सोसाइटी के रिसोर्स को ही बिजनेस यूज करती है, ठीक है ना। तो किसी भी फर्म का एग्जिस्टेंस सोसाइटी से बाहर नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो इसके सोशल डायमेंशन को हम लोग इसमें देखेंगे। हर एक फर्म देखिए, हर एक फर्म ये जानती है कि सोसाइटी में वो रह के ही वो एग्जिस्ट कर रही है, वो जो भी प्रोड्यूस कर रही है उसका कंजम्पशन सोसाइटी में ही होना है, ठीक है ना। तो इस नाते क्या है, इसका जो एग्जिस्टेंस है सोसाइटी से इंटर रिलेटेड है। तो इसके लिए क्या बिजनेस को भी अपनी तरफ से सोसाइटी को कुछ देना चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करते हैं ये, ठीक है। देखिए इनके खिलाफ जो इस आइडिया के जो अगेंस्ट होते हैं वो ये कहते हैं कि बिजनेस ना लोग प्रॉफिट कमाने के लिए करते हैं, समाज सेवा के लिए नहीं करते हैं, इसलिए बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी का आइडिया एक सही आइडिया नहीं है। ये कुछ हद तक ठीक था पहले, पर आज की डेट में ये आइडिया बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है कि हर बिजनेस को सर्वाइवल के लिए, देखिए हर एक बिजनेस चाहते हैं कि वो मार्केट में स्टैंड करे, उनकी इमेज काफ़ी अच्छी हो, है ना। तो इसलिए क्या करते हैं ये कुछ चैरिटी के काम करते हैं, ऐसे काम करते हैं जिससे किसी, जिससे सोसाइटी का इंटरेस्ट जुड़ा हो, ठीक है ना, सोसाइटी का इंटरेस्ट जुड़ा हो। जैसे आप कह सकते हैं ना, ब्लड डोनेशन कैंप हो गए, गरीब बच्चों की शिक्षा हो गई, महिलाओं की शिक्षा हो गई, इन्वायरमेंट के लिए कोई काम कर रहे हो, तो अपने, ये अपने पॉलिसी में, अपने ऑपरेशन में कुछ ऐसे एक्टिविटीज़ इंक्लूड करते हैं जो सोसाइटी के वेलफेयर पे फोकस करता हो, ठीक है, सोसाइटी के वेलफेयर पे जो फोकस करे वो उन चीज़ों को अपने एक्टिविटी में शामिल करते हैं, अपने पॉलिसी में शामिल करते हैं। इनका ये मकसद होता है यहाँ पे कि ऐसी चीज़ों से सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से क्या होगा, इनकी सोशल इमेज अच्छी होगी, लोग इनसे कनेक्ट करेंगे। जब सोसाइटी के लोग इनसे कनेक्ट करेंगे तो उसका रिजल्ट क्या होगा कि इनके जो प्रोडक्शन है, चाहे वो गुड्स है या सर्विस है, उसके खरीदार ज़्यादा होंगे। सोसाइटी के लोग इनके गुड्स और सर्विस को यूज करेंगे, जिससे अल्टीमेट फ़ायदा किनको होना है, बिजनेस को ही होना है। So social responsibility refers to volunteer obligation of firms to improve social condition. Firms contribute from their profit for upliftment and improvement of society in various way. Okay, तो देखिए हम लोगों ने आज के वीडियो में क्या देखा है, फर्म्स के ऑब्जेक्टिव देखे हैं, बिजनेस के ऑब्जेक्टिव देखे हैं, ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस और मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस। यहाँ हमने प्रॉफिट के अलावे बिजनेस के और कौन-कौन से ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं उसको फोकस किया है। एक बार जल्दी से देखते हुए चलते हैं। पहला हमने देखा है मार्केट स्टैंडिंग, इसमें मार्केट में सर्वाइव करना, एग्जिस्ट करना, ये हो जाएगा। दूसरा हमने देखा इनोवेशन, यानी फर्म में नए आइडिया, नए टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करना। फिर हमने प्रोडक्टिविटी देखा है। फिर हमने देखा है physical and financial resource, okay. उसके बाद हमने देखा है प्रॉफिट मेकिंग, फिर manager, managers performance and development, उसके बाद work performance and workers performance and attitude, और लास्ट में हमने देखा है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस टॉपिक को आपने आसानी से समझ लिया होगा। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे इंटरेक्टिव सेशन में अपने क्वेश्चंस रेज कर सकते हैं। Okay, thanks for your support, have a nice day.